दोस्तों नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल। न्यूज़ क्लिक के कार्यक्रम न्यूज़ मंथन के साथ मैं Urmilesh. दोस्तों, जैसी संभावना थी और बहुत पुख्ता संभावना थी कि आम आदमी पार्टी और कांग्रेस के बीच भी गठबंधन हो जाएगा। समाजवादी पार्टी के साथ उत्तर प्रदेश में गठबंधन करने के बाद कांग्रेस के नेताओं ने कदम तेजी से बढ़ाए और आम आदमी पार्टी ने उनका स्वागत किया। आज जब मैं आपसे बात कर रहा हूँ, सुबह सुबह घोषणा कर दी गई आम आदमी पार्टी और कांग्रेस की तरफ से कि वो दिल्ली, गुजरात, हरियाणा, चंडीगढ़ और गोवा में गठबंधन के साथ लड़ेंगे। यानी एक बार जब आपस में कुछ गलतफहमियाँ हुई थी तो ऐसा लगा था कि INDIA Alliance तो गया, क्योंकि नीतीश कुमार जी जा चुके थे, ममता बनर्जी के जाने की आशंका थी। लेकिन अब ये लग रहा है कि INDIA Alliance न केवल टिका रहेगा बल्कि कई ऐसे राज्यों में जो भारतीय जनता पार्टी की उपस्थिति के हिसाब से बहुत महत्वपूर्ण स्टेट हैं, वहाँ आपस में मिलकर लड़ेगा और बीजेपी को चुनौती देने की कोशिश करेगा। अब जैसे गुजरात है, गुजरात में आम आदमी पार्टी एक नई पार्टी है, लेकिन उसने चुनाव लड़ा है पहले। अभी हमने देखा था कि असेंबली इलेक्शंस में वो लड़े थे, तो उन्होंने भी गुजरात में चाहा कि कांग्रेस पार्टी जो पहले से पुरानी पार्टी है वहाँ की, वो कुछ सीटें उनको छोड़े। तो भरूच जैसी अपनी बहुत महत्वपूर्ण सीट कांग्रेस ने उनके लिए छोड़ दिया। अभी अहमद पटेल का इलाका, अहमद पटेल की बेटी स्वयं चुनाव लड़ना चाहती थी, लेकिन कांग्रेस ने उनको निराश नहीं किया आम आदमी पार्टी को, क्योंकि उनका कार्यकर्ता बहुत दिनों से वहाँ काम कर रहा था, उन्होंने वो सीट उनको दे दी। तो गठबंधन को बरकरार रखने के लिए कांग्रेस पीछे भी हटी और दो सीटें गुजरात में दे दी, शेष सभी सीटों पर कांग्रेस चुनाव लड़ेगी। तो ये कांग्रेस के लिए भी बेनिफिट है, क्योंकि आम आदमी पार्टी के पास उभरते हुए नए कार्यकर्ता हैं और भारतीय जनता और कांग्रेस पार्टी के पास बड़े-बड़े नेता हैं, बड़े-बड़े ऐसे नेता जो कई बार मंत्री रह चुके हैं, कई बार चुनाव लड़ चुके हैं। तो मुझे लगता है कि कार्यकर्ता और राजनीतिक जो एक विरासत या राजनीतिक जो एक प्रभाव पहले से है, दोनों का एक मेल गुजरात में भारतीय जनता पार्टी के लिए मुश्किल नहीं पैदा करेगा बहुत बड़ी, क्योंकि भारतीय जनता पार्टी आज की तारीख में गुजरात में अभेद्य है, इसमें कोई मुझे गलतफहमी नहीं है एक जर्नलिस्ट के तौर पे, वहाँ वो अभेद्य है, अभी उसको भेदना बहुत मुश्किल है। लेकिन जितनी बुरी स्थिति विधानसभा में हुई थी विपक्ष की, कम से कम लोकसभा में वैसी नहीं होगी, ऐसी अटकलें या ऐसी संभावनाएँ जाहिर की जा रही हैं इस अलायंस के बाद। दोस्तों, हरियाणा।
हरियाणा में, मैं दिल्ली में बाद में आऊँगा क्योंकि सबसे इंटरेस्टिंग दिल्ली है कि हरियाणा में भी आम आदमी पार्टी काफी समय से काम कर रही थी और कई बार तो वो दावे करती थी कि वो बहुत जल्दी हरियाणा में सरकार बना लेगी, लेकिन सरकार तो उसकी नहीं बनी, प्रभाव भी उसका नहीं बढ़ा ज्यादा। पंजाब में सरकार बन गई लेकिन हरियाणा में नहीं बनी, जहां के अरविंद केजरीवाल स्वयं रहने वाले हैं और कोई बहुत असरदार उपस्थिति भी नहीं बनी। तो इस आधार पर अगर उनको एक सीट हरियाणा में मिली है कुरुक्षेत्र की गठबंधन में, और कांग्रेस सभी शेष सीटों पर चुनाव लड़ेगी हरियाणा की, तो मैं समझता हूं कि गठबंधन में एक वाजिब, ये एक वाजिब संतुलन रखा गया है। दोस्तों, अब आइए आप गोवा, गोवा में भी कहने के लिए गठबंधन है, लेकिन वहां पर सभी सीट, दो सीटें जो हैं, दोनों सीटों पर कांग्रेस ही लड़ेगी और आम आदमी पार्टी जिसका वहां आधार है थोड़ा बहुत, वो उसका समर्थन करेगा। और दोस्तों, चंडीगढ़ केंद्र शासित क्षेत्र जहां केवल एक सीट है, उस सीट को गठबंधन में वो सीट जो मिली है कांग्रेस पार्टी को मिली है। और बड़ा दिलचस्प है चंडीगढ़ का मामला, क्योंकि हाल ही में मेयर के चुनाव में आम आदमी पार्टी को कांग्रेस ने अपना समर्थन दिया था, दोनों ने मिलकर चुनाव लड़ा और वहां पर था तो मेयर का इलेक्शन, लेकिन वो राष्ट्रव्यापी उसको प्रसिद्धि मिली, इतनी चर्चा हो गई क्योंकि भारतीय जनता पार्टी के लोगों ने भयंकर धांधली की, और धांधली ही नहीं की, जो सज्जन रिटर्निंग अफसर थे और जो भारतीय जनता पार्टी से अटैच रह चुके थे पहले, उन्होंने जो उसमें खेला किया बैलेट पेपर्स में, वो सबके सामने उजागर हो गया, उजागर हो गया और मामला ये कोर्ट में गया। माननीय सुप्रीम कोर्ट ने पूरे उनके फैसले को, जो भारतीय जनता पार्टी के मेयर को बैठा दिया था, उसको न केवल उसको अवैध घोषित किया, बल्कि जो गिनती कराई गई बैलेट पेपर्स की, उसके आधार पर आम आदमी के, आम आदमी पार्टी के कैंडिडेट को दिग्विजयी घोषित कर दिया गया। तो एक बड़ी जीत दर्ज हुई, इसलिए नहीं कि एक मेयर का चुनाव जीत गया कोई आम आदमी पार्टी या उसका उम्मीदवार, बल्कि इसलिए कि जिस स्थितियों में वो चुनाव लड़ा गया और जो उसके नतीजे पहले आए, भारतीय जनता पार्टी के मेयर को जिता दिया गया था, उसमें सुप्रीम कोर्ट के हस्तक्षेप के बाद जो कुछ हुआ उससे एक राष्ट्रीय ख्याति मिली इस चुनाव को और भारतीय जनता पार्टी की बड़ी फजीहत हुई। आज तक भारतीय जनता पार्टी उस पर ठीक से बोल नहीं पा रही है, चंडीगढ़ में क्यों ऐसा हुआ। तो दोस्तों, उस चंडीगढ़ में कांग्रेस को ये सीट मिली है और आम आदमी पार्टी जमकर उसका समर्थन करेगी, जैसा कि उसके नेताओं ने घोषित किया है। तो ये बहुत ही महत्वपूर्ण, यह भी एक चुनाव भले ही एक सीट का हो, लेकिन हो गया है। अब दोस्तों आते हैं हम दिल्ली। दिल्ली की सात सीटें जो हैं, इन पर भारतीय जनता पार्टी काबिज है और बहुत थंपिंग थंपिंग मेजॉरिटी के साथ उसको ये सीटें मिली हैं।
कांग्रेस पार्टी और आम आदमी पार्टी दोनों दावा करती रही हैं कि दिल्ली की सबसे बड़ी पार्टी अब वो है। आम आदमी पार्टी कहती थी कि कभी रही होगी दिल्ली कांग्रेस की, अब तो दिल्ली हमारी है। ज़ाहिर है दिल्ली में उनकी सरकार है, लेकिन भारतीय जनता पार्टी भी कह सकती है कि भैया हम तो सारी संसदीय सीटें जीतते हैं। तो ऐसी स्थिति में आम आदमी पार्टी को भी पीछे हटना पड़ा और कांग्रेस को भी। कांग्रेस ने इस गठबंधन के तहत तीन सीटों पर लड़ना स्वीकार किया है। ये सीटें कौन कौन है? चांदनी चौक, नॉर्थ ईस्ट दिल्ली और नॉर्थ वेस्ट दिल्ली। ये तीन सीटों पर कांग्रेस चुनाव लड़ेगी और नई दिल्ली, वेस्ट दिल्ली, साउथ दिल्ली, ईस्ट दिल्ली, इन पर चुनाव लड़ेगी आम आदमी पार्टी। यानी चार सीट आम आदमी पार्टी को, तीन सीट कांग्रेस को। अब इसमें एक पेच ज़रूर है कि कांग्रेस में ईस्ट दिल्ली सीट कांग्रेस के बहुत सारे नेता फेवर कर रहे थे कि वो मिलनी चाहिए, लेकिन न जाने क्यों ईस्ट दिल्ली कांग्रेस को नहीं मिली और वो उधर चली गई। जो हमारी जानकारी है कि आम आदमी पार्टी का बहुत ज़ोर भी नहीं था इस दिल्ली पर, वो इस दिल्ली को कांग्रेस को सौंप सकती थी, लेकिन I think कांग्रेस के नेता ही दूसरी अन्य सीटों को चाहते थे ईस्ट दिल्ली के बजाय, जो लोग निगोशिएशन में थे। इस तरह ईस्ट दिल्ली चली गई आम आदमी पार्टी को। ईस्ट दिल्ली से संदीप दीक्षित, जो शीला दीक्षित पूर्व मुख्यमंत्री के पुत्र हैं, वो चुनाव लड़ना चाहते थे और मैं समझता हूँ कि उनका आधार भी इस क्षेत्र में है, लेकिन अब ये सीट आम आदमी पार्टी को मिली है। दोनों पार्टियों ने बहरहाल जो भी हुआ, लेकिन दोनों पार्टियों ने आज प्रेस कॉन्फ्रेंस में भी कहा और बाद के दिनों में, बाद के समय में जो कार्यकर्ता उनके बोल रहे हैं, पहले भी बोल रहे थे, अब भी बोल रहे हैं, उनके बीच में ये एकजुटता जमीनी स्तर पर कायम हुई है, इसमें कोई दो राय नहीं है। और चंडीगढ़ के मेयर इलेक्शन ने इसको ज़रूर एक आधार दिया है, एक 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 तर्कसंगत आधार दिया है। तो ऐसी स्थिति में भारतीय जनता पार्टी के लिए कई राज्यों में ये ऐसा नहीं है कि अब उस तरह से आसान चुनाव होगा जैसा उसको पहले आसान समझा जा रहा था। अब रही बात बंगाल की, तो दोस्तों बंगाल में शुरू में लगा कि बिल्कुल संभव ही नहीं है बातचीत दोनों में, लगता है कि टीएमसी बाहर चली जाएगी INDIA Alliance से, लेकिन अब ये लग रहा है कि टीएमसी भले ही INDIA Alliance में बनी रहे, लेकिन बंगाल में दोनों पार्टियाँ अलग अलग चुनाव लड़ेंगी। अभी कल तक कहा जा रहा था कि शायद सीटें एडजस्ट हो जाएँ और कांग्रेस को कुछ सीटें मिले, फिर ये आया कि अधीर रंजन चौधरी नाराज़ हो जाएँगे, फिर ये आया कि नहीं ये ठीक नहीं होगा। अब आज की स्थिति यह है, कांग्रेस और लेफ़्ट दोनों मिलकर चुनाव लड़ेंगे, अभी तक की ये स्थिति है। लेकिन INDIA Alliance पर इसका कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा। ठीक वैसे ही जैसे पंजाब में आम आदमी पार्टी और कांग्रेस दोनों अलग अलग चुनाव लड़ रहे हैं, लेकिन INDIA Alliance पर कोई प्रभाव पंजाब में भी नहीं पड़ेगा, दोनों अलग अलग लड़ेंगे, इसमें कोई दो राय नहीं है। लेकिन INDIA Alliance में दोनों घटक दल के रूप में मौजूद रहेंगे।
जिन राज्यों में दोनों पार्टियाँ चुनाव साथ में लड़ रही हैं, INDIA Alliance की यानी आम आदमी पार्टी और कांग्रेस, कैसे लड़ेंगी, क्या कोऑर्डिनेशन होगा, दोनों की साथ रैलियाँ होंगी कि नहीं होंगी, ये भी बहुत जल्दी ये फैसला कर लेंगे। तो बहुत ही दिलचस्प है कि नीतीश कुमार जी के बीजेपी में जाने के बाद जो एक माहौल INDIA Alliance के लिए निगेटिव बन गया था, वो फिर एक बार पटरी पर आता नजर आ रहा है और भारतीय जनता पार्टी के मुकाबले INDIA Alliance भी अब डट कर चुनाव लड़ने की पूरी तैयारी और मानसिकता बना चुका है। तो आज इतना ही दोस्तों, नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल।